Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे चैप्टर नंबर टेन, लोक संस्कृति एवं कला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। सिलेबस में लोक संस्कृति और कला यानी त्योहार, मेले, ये सब कुछ आपको पढ़ना है। तो इस चैप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं। आज ये आपका लास्ट चैप्टर है सिक्स क्लास का और ये आज हम पूरा कर लेंगे। काव्या दिल्ली में हुई गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेकर आज विद्यालय आई थी। प्रार्थना सभा में काव्या का स्वागत करते हुए उसे अपने अनुभव साझा करने हेतु आमंत्रित किया गया। काव्या ने बताया कि उसे वहां अन्य राज्यों के बच्चों के साथ रहने का अवसर मिला। उसने उनकी कला, संस्कृति, भाषा, खान-पान, वेशभूषा के बारे में अनेक नई बातें जानी। साथ ही उसने अपनी राजस्थानी संस्कृति, कला, भाषा, खान-पान, वेशभूषा आदि के संबंध में परेड के साथियों को भी जानकारी दी। प्रार्थना सभा के बाद कक्षा में पहुंचकर अध्यापिका ने कहा, आज हम भी राजस्थान की संस्कृति और कला के बारे में विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। राजस्थान में अनेक धर्म और संप्रदाय के लोग निवास करते हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, जैन, बौद्ध, सिख, ईसाई। दक्षिण राजस्थान में एक बड़ी संख्या आदिवासियों की है, जिनमें भील, मीणा, सहरिया, गरासिया, डामोर आदि प्रमुख है। तो देखिए, दक्षिणी राजस्थान जो कि डूंगरपुर बांसवाड़ा वाला क्षेत्र है, वहां पर आदिवासी मिलेंगे। राज्य में भाषा, वेशभूषा, रहन सहन, खान पान आदि में विविधता दिखाई देती है। राजस्थान की मातृभाषा क्या है? राजस्थानी है। राजस्थान के विभिन्न अंचलों में अनेक प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, परंतु मुख्य रूप से इसे हम दो भागों में पढ़ते हैं, एक पूर्वी राजस्थानी, दूसरी पश्चिमी राजस्थानी। यहाँ पर पूर्वी राजस्थानी में भी अलग-अलग बोलियां हैं और पश्चिमी राजस्थानी में भी अलग-अलग बोलियां हैं। पूर्वी राजस्थानी भाषा की चार बोलियां हैं, इसी तरीके से पश्चिमी राजस्थानी भाषा की भी चार बोलियां हैं। तो पूर्वी राजस्थान में देखिए ढूंढाड़ी, जयपुरी, हाड़ौती, मेवाती और अहीरवाटी। तो दो तीन बार आपको ये बोलना है, ढूंढाड़ी, हाड़ौती, मेवाती और अहीरवाटी पूर्वी राजस्थान में, और मारवाड़ी, मेवाड़ी, बागड़ी और शेखावटी पश्चिमी राजस्थान में। हमारा राजस्थान सांस्कृतिक दृष्टि से विविधतापूर्ण है। यहाँ भाषा अलग-अलग मिलेगी, वेशभूषा अलग मिलेगी, खान-पान जगह का फर्क होगा, वहाँ खान-पान भी अलग मिलेगा, रीति रिवाज भी अलग मिलेंगे। इसीलिए कहीं दाल ढोकला खाते हैं।
तो गुजरात साइड में जो टच होंगे क्षेत्र, वहाँ दाल ढोकला खाया जाएगा, कहीं दाल बाटी खाया जाएगा, कहीं बाजरे का कीच, पश्चिमी राजस्थान में बाजरे का कीच खाएँगे, कहीं मक्का की रोटी, ठीक है, मेवाड़ी क्षेत्र में मक्का की रोटी खाई जाएगी, तो कहीं कैर सांगरी। तो ये देखिए दाल बाटी है, घेवर है, मक्की की रोटी है। तो इनको देखकर तो सभी के मुँह में पानी आया होगा, मेरे तो आया है, तो आप लोगों के भी आया ही होगा। ऐसा कौन है कि इतना अच्छा खाना देखकर मुँह में पानी ना आए। तो ये क्या है, बाजरे का खींच, ठीक है, बनने के लिए बहुत मेहनत लगती है बाजरे का खींच। कैर सांगरी, तो ये सब्जी बनती है इसकी, चूरमा आप लोगों ने खाया होगा। नेक्स्ट है खान पान हमने देखा। अब देखिए वेशभूषा। राजस्थानी वेशभूषा अपने चटक रंगों के लिए जानी जाती है। पारंपरिक राजस्थानी परिधान काफी सुंदर और आरामदायक होते हैं। महिलाएँ क्या पहनती हैं, घाघरा चोली, रंग बिरंगी गोटा लगी ओढ़नी पहनती हैं। वहीं पर पुरुषों का पारंपरिक परिधान धोती कुर्ता या कुर्ता पजामा होता है। स्वाभिमान और सम्मान के प्रतीक के लिए मानी जाने वाली राजस्थानी पगड़ी बहुत आकर्षक होती है। तो स्वाभिमान के लिए और सम्मान के लिए क्या पहनते हैं यहाँ के पुरुष, पगड़ी पहनते हैं। और महिलाएँ घाघरा चोली, रंग बिरंगी गोटा वाली ओढ़नी पहनती हैं। वहीं पुरुष धोती कुर्ता, कुर्ता पजामा और पगड़ी। वर्तमान में पश्चिमी वेशभूषा का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, फिर भी राजस्थान की बहुरंगीय वेशभूषा प्रभावित करती है। इन्हीं को देखने के लिए, इस बहुरंगी वेशभूषा को देखने के लिए पर्यटक जो हैं यहाँ पर आकर्षित होते हैं। अब देखिए मनोरंजन के पारंपरिक साधन। मनोरंजन जीवन का अनिवार्य अंग है। राजस्थान के विभिन्न अंचलों में स्थानीय और सहजता से उपलब्ध पारंपरिक साधनों द्वारा मनोरंजन किया जाता है। राजस्थान के ग्रामीण निवासी स्थानीय एवं सहजता से उपलब्ध साधनों द्वारा मनोरंजन करते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में बच्चे गिल्ली डंडा, सितोलिया, लुका छुपी, घोड़ा दड़ी, मार दड़ी, लट्टू चक्कर, कंचे का खेल आदि खेलते हैं। चौपड़, चौसर कपड़े पर बनी विसात पर खेले जाते हैं। चर भर, नरझारी आदि जमीन पर बनाकर खेलते हैं। अन्य जन समुदाय के मनोरंजन के लिए सपेरे, कालबेलिए, मदारी, जादूगर, पतंगबाजी और कठपुतली आदि के खेल होते हैं। लोक नाट्य शैली में ख्याल, हैला, गवरी, तमाशा, तुर्रा, कलंगी, रासधारी, रासलीला, दंगल, स्वांग, नौटंकी, भवई आदि हैं। तो ये मैंने अंडरलाइन क्यों की है, क्योंकि यहाँ पर ये पूछा जाता है कि हैला क्या होता है, ऐसे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये याद ही नहीं आएगा कि हैला हमने पढ़ा था लोक नाट्य शैली में। या पूछा जाएगा कि इनमें से तीन जो है नाट्य शैली दे दी जाएँगी और एक कुछ और दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा इसमें से कौन सी ना, नाट्य शैली नहीं है। तो ये सभी शब्द याद होना चाहिए, ठीक है। ख्याल, हैला, गवरी, तमाशा, तुर्रा कलंगी, राजधारी, रामलीला, दंगल, स्वांग, नौटंकी, भवई, ये क्या है? लोक नाट्य शैली। इन पारंपरिक खेलों के साथ साथ आधुनिक खेल एवं मनोरंजन के साधन भी यहाँ की जीवन शैली में देखने को मिलते हैं। उसके बाद है सांस्कृतिक विविधता। अब हम देखेंगे यहाँ के त्योहार। राजस्थान में सभी पर्व त्योहार हर्ष और उल्लास से मनाते हैं, जैसे होली, दिवाली, रक्षाबंधन, ईद, महावीर जयंती, गुरु नानक जयंती, क्रिसमस। साथ ही यहाँ पर गणगौर, तीज, अष्टमी, अक्षय तृतीया आदि पर्व और मेले और गवरी, गैर, रम्मत नृत्य, ठीक है, रम्मत क्या है? नृत्य एवं लोकगीत हमारी परंपराओं को दर्शाते हैं। तो सबसे पहले है गणगौर। रंगीली राजस्थान का रंग बिरंगा त्योहार गणगौर है। तो पूछा जाता है गणगौर का त्योहार कब मनाते हैं? तो यह चैत्र शुक्ल तृतीया से आरंभ हो जाता है। गण और गौर, इनका अर्थ है शिव और पार्वती। इसका मतलब शिव और पार्वती की पूजा की जाती है। गणगौर के अवसर पर राजस्थान में कहीं तीन दिन तो कहीं चार दिन का उत्सव होता है। राजस्थान के समस्त जिलों में यह त्योहार अत्यंत धूमधाम से मनाया जाता है। नेक्स्ट है तीज का त्योहार। तो तीज का त्योहार श्रावण मास में मनाया जाता है। श्रावण के महीने में मनाया जाने वाला तीज का त्योहार राजस्थान में एक अलग ही महत्व रखता है। शुष्क राजस्थान में जैसे ही काली घटाएं छा जाती हैं, यानी कि आने को होता है सावन, तो यह किसी उत्सव से कम नहीं होता है। श्रावण के महीने में शुक्ल पक्ष की तृतीया को नवविवाहितें पेड़ों पर झूले डालकर झूलती हैं। तो तीज जो है कब मनाई जाती है? सावन की शुक्ल पक्ष की तृतीया को। भादों की कृष्ण पक्ष की जब तीज आती है तो कजली तीज और सातुड़ी तीज के नाम से मनाई जाती है। तो कजली तीज और सातुड़ी तीज कब मनाई जाती है? भादों की कृष्ण पक्ष की तीज को। और यहाँ हमने देखा कि जो तीज है वह शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। इस अवसर पर महिलाओं द्वारा मेहंदी लगाई जाती है, पार्वती की पूजा की जाती है और उनसे महिलाएं अपने सुहाग की दीर्घायु होने की कामना करती हैं। यह त्योहार प्रकृति और मनुष्य की निकटता का अनुपम उदाहरण है। शीतला अष्टमी, तो शीतला अष्टमी अष्टमी को मनाई जाती है, ठीक है, ये याद रखना है इतना। होली के आठवें दिन चैत्र कृष्ण पक्ष की अष्टमी को शीतला देवी की पूजन के लिए शीतला अष्टमी का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन बासोड़ा भोजन किया जाता है, यानी कि बासा भोजन, एक दिन पहले ही भोजन पका लिया जाता है और उसके अगले दिन पूजा की जाती है। जयपुर के पास चाकसू की सील की डूंगरी और उदयपुर के बल्लभ नगर कस्बे में स्थित शीतला माता के मंदिर में मेले आयोजित किए जाते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि शीतला माता का मंदिर जो है उदयपुर में कहाँ पर मनाया जाता है? बल्लभ नगर कस्बे में। उसके बाद है अक्षय तृतीया। इस दिन को आखातीज भी कहा जाता है। इस दिन बिना मुहूर्त निकलवाए सभी मांगलिक कार्य किए जाते हैं। इस दिन गेहूं, बाजरा, तिल, जौ आदि की पूजा की जाती है। इस दिन गेहूं और बाजरे का खींच भी बनाया जाता है। तो अभी हमने बाजरे का खींच देखा था, तो वह किस दिन बनाया जाता है? अक्षय तृतीया के दिन बनाया जाता है। और इस दिन बिना मुहूर्त निकलवाए शादी विवाह भी किए जाते हैं। अब हमने त्योहार देखे, उसके बाद देखेंगे मेले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है पुष्कर मेला। पुष्कर मेला कहाँ लगता है? अजमेर जिले के पुष्कर में कार्तिक पूर्णिमा पर भव्य मेला आयोजित होता है। इस अवसर पर विशाल बाजार लगता है। देश विदेश से पर्यटक आते हैं। यहाँ अनेक प्रतियोगिताओं का आयोजन होता है, जिसमें मेलार्थी उत्साह से भाग लेते हैं। पुष्कर में सुप्रसिद्ध ब्रह्मा जी का मंदिर और झील आकर्षण का मुख्य केंद्र है। सायंकाल यहाँ दीपदान भी होता है। तो मेन पॉइंट क्या है यहाँ पर कि पुष्कर मेला जो है कार्तिक पूर्णिमा को लगता है अजमेर के पुष्कर में, और पुष्कर में ही है ब्रह्मा जी का मंदिर। केला देवी का मेला सवाई माधोपुर में केला माता के मंदिर में चैत्र शुक्ल शुक्ल अष्टमी को, चैत्र शुक्ल अष्टमी को विशाल मेला लगता है, जिसे लक्खी मेला भी कहते हैं। ठीक है, अब पूछा जाएगा कि लक्खी मेला जो है किसे कहा जाता है, किस मेले को कहा जाता है? तो केला देवी के मेले को कहा जाता है। चैत्र कृष्ण द्वादशी से चैत्र शुक्ल द्वादशी तक, कृष्ण द्वादशी से शुक्ल द्वादशी तक, ठीक है, चैत्र माह में चलने वाले इस मेले में दूर दूर से भक्त आते हैं। तो एक चीज आप याद रखिए कि जो माता का मेला होगा वो आपको चैत्र माह में ही मिलेगा। महावीर जी का मेला, अधिकतर मेला जो है वह कब मिलेगा? चैत्र में। महावीर जी का मेला सवाई माधोपुर जिले में श्री महावीर जी का मंदिर स्थित है, जहां चैत्र शुक्ल एकादशी से वैशाख कृष्ण द्वितीय तक मेला लगता है। यहाँ चौबीसवें जैन तीर्थंकर कौन है? महावीर स्वामी। इनकी लाल रंग की भव्य प्रतिमा है। तो देखिए ये याद रखना है आपको कि चौबीसवें जैन तीर्थंकर महावीर स्वामी की लाल रंग की भव्य प्रतिमा जो है वह कहाँ है? तो यह सवाई माधोपुर में है।
कोटा दशहरा मेला कोटा के महाराव दुर्जन साल सिंह के शासनकाल सत्रह सौ उनतीस से सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में दशहरा पर्व पर विभिन्न राजसी सवारियों, दरीखाना, पूजा अर्चना के प्रमाण मिलते हैं। महाराव उमेश सिंह द्वितीय के शासनकाल में अठारह सौ नवासी से 1940 इसमें दशहरा पर्व को अत्यधिक आकर्षक बनाने का सिलसिला शुरू हुआ। वर्तमान में यह मेला अपने वैभव और विशालता के लिए प्रसिद्ध है। तो कोटा दशहरा मेला जो कि दशहरा पर्व के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है हरियाली अमावस्या मेला। यह उदयपुर में लगने वाले इस मेले की शुरुआत महाराणा फतेह सिंह ने 1899 ईस्वी में की थी। ठीक है, याद रखना है, हरियाली अमावस्या मेला की शुरुआत करने वाले कौन से महाराणा हैं? फतेह सिंह। यहाँ प्रतिवर्ष हरियाली अमावस्या को भव्य मेला लगता है। हिंदू सभ्यता में लोग इसे सावन की शुरुआत के तौर पर मानते हैं। श्रावण माह के कृष्ण पक्ष में लगने वाला यह मेला सावन और उससे मिलने वाली खुशी का संचार करता है। तो श्रावण माह के कृष्ण पक्ष में हरियाली अमावस का मेला लगता है। नेक्स्ट है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स। ठीक है, उर्स यानी कि मेला। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ईरान से भारत आए थे। ठीक है, मोहम्मद गौरी के साथ आए थे ईरान से भारत और पृथ्वीराज चौहान के समय आए थे। कहाँ आए थे? अजमेर में। इनको गरीब नवाज के नाम से भी जाना जाता है। तो गरीब नवाज के नाम से किसे जाना जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को। अजमेर में इनकी दरगाह, ठीक है, अब इनकी दरगाह जो है कहाँ है? अजमेर में। पूरे देश के लोगों की आस्था का केंद्र है। इस्लामिक कैलेंडर की रजब माह की पहली से छठी तारीख तक अजमेर में ख्वाजा साहब का उर्स मनाया जाता है। यह मेला सर्वधर्म समभाव की अनूठी मिसाल माना जाता है। नेक्स्ट मेला है वैनेश्वर मेला। तो वैनेश्वर मेला जो आदिवासियों का मेला है, यह राजस्थान के आदिवासी समाज का सबसे बड़ा मेला है। ठीक है, तो आदिवासी समाज का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? वैनेश्वर मेला। माघ पूर्णिमा के अवसर पर डूंगरपुर जिले में माही, जाखम और सोम नदियों के संगम स्थल पर यह मेला लगता है। इससे लोग अपने दिवंगतों की अस्थियां भी प्रवाहित करते हैं। तो ये लाइन इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट करिएगा। जो लोग नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बनाइए आराम से। करणी माता का मेला बीकानेर जिले में देशनोक के करणी माता में मंदिर में यह मेला आयोजित होता है। करणी माता बीकानेर शासकों की अधिष्ठाती देवी हैं। तो बीकानेर के शासकों की देवी कौन है? करणी माता है। इस मंदिर की विशेषता ये है कि यहाँ काले और यहाँ अधिकतर सफेद चूहे विचरण करते हैं। ठीक है, तो सफेद चूहों के लिए जाना जाता है करणी माता का मेला।
खाटू श्याम जी का मेला। सीकर जिले का खाटू श्याम जी का मंदिर एक प्रसिद्ध स्थल है। यहाँ फागुन के शुक्ल पक्ष की दसवीं से द्वादशी तक मेला आयोजित होता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है खाटू श्याम जी का मेला कहाँ लगता है? सीकर जिले में। बाबा रामदेव का मेला जैसलमेर जिले में पोकरण कस्बे के पास रुणीचा नामक स्थान पर भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय से एकादशी तक यह मेला आयोजित होता है। बाबा रामदेव राजस्थान के जाने माने लोक देवता हैं, जिनमें सभी वर्ग और धर्मों के लोगों की आस्था है। तो देखिए बाबा रामदेव जी का जो मेला है इसमें सभी धर्म और वर्गों के लोग जो हैं वो सम्मिलित होते हैं। ये लाइन जो है वो विशेष है, आप लोगों को याद रखनी है। गलियाकोट का उर्स। डूंगरपुर जिले के सागवाड़ा तहसील के गलियाकोट कस्बे में फखरुद्दीन मौला की मजार है, जिसे मजार ए फकरी के नाम से भी जाना जाता है। यह दाऊदी बोहरा समाज की आस्था का बहुत बड़ा केंद्र है। यहाँ के उर्स में सभी वर्गों के लोग बड़ी संख्या में भाग लेते हैं। तो गलियाकोट का उर्स जो है वह कौन से समाज की आस्था जो है इसमें है? दाऊदी बोहरा समाज की। अन्य मेले, अन्य मेले कौन से हैं? इन सभी मेलों के अतिरिक्त राजस्थान में अनेक मेले लगते हैं, जिसमें प्रमुख है सीकर जिले का जीण माता मेला। तो जीण माता मेला कहाँ लगता है? सीकर जिले में। भरतरी का मेला अलवर जिले में, डिग्गी कल्याण जी का मेला जयपुर जिले में और परबतसर में तेजा जी का मेला भरता है। बाड़मेर का गोगा जी का मेला प्रसिद्ध है। राजस्थान में प्रत्येक नगर, कस्बे, गांव में स्थानीय स्तर पर भी मेले का आयोजन होता है। तो देखिए कई बच्चे पूछेंगे कि कैसे याद होंगे, तो जितना आप पढ़ेंगे ये चीजें उतनी ही ज्यादा आपको याद होंगी। बार-बार पढ़ना है, यदि आप नहीं पढ़ेंगे तो भूल जाएंगे। इसीलिए मैं आप लोगों को कह रही हूँ सिलेबस जो है वो बहुत सारा इकट्ठा हो जाएगा, आप लोगों को याद नहीं होगा, तो स्टार्टिंग जो है वो कर दीजिए। तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो जो है वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, आप लोगों को इंटरेस्ट भी नहीं आएगा। तो जहाँ तक रुचि होती है उतना ही आप लोग किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ा करिए, क्योंकि अगर बेमन से आप लोग पढ़ेंगे तो वो चीज़ आपके काम नहीं आएगी। तो यहाँ तक ही ठीक है, आप लोग इसको एक दो बार पढ़िएगा, वीडियो को देखिएगा, जिससे कि आपको याद हो सके। साथ में ही आप लोग नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बनाते जाइए। जो बच्चे खुद के नोट्स बनाकर ही पढ़ते हैं तो वो लोग नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। Thank you.